Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. और आज सवाल आपके होंगे और जवाब साई के होंगे। आपने करना कुछ नहीं है, सिर्फ अपने मन में 21 बार साई को याद करना है, साई साई बोलना है, अपने मन में उन्हें याद करना है, उनका स्मरण करना है। और आपके मन में जो भी शंका है ना, जो भी सवाल हैं, कुछ भी है ना, आप आज अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो बाबा के संकेतों के द्वारा। बाबा आपको आज स्वयं जवाब देने आए हैं। तो चलिए वक्त न ज़ायर करते हुए आते हैं कि सवाल आपके होंगे और जवाब साईं के होंगे। क्योंकि आपके मन में अक्सर चलता है ना कि साईं आपको जवाब नहीं देते, तो आज साईं आपको स्वयं जवाब देने आए हैं। तो आपने करना कुछ नहीं है, आपको स्क्रीन पर चार तरह के, चार रंग के दिल दिखाई दे रहे हैं, उसे आपने चूज कर लेना है अपने रंग के हिसाब से, अपने कलर के हिसाब से, जो आपको स्काई ब्लू, येलो, रेड और पिंक, जो आपको ये चार रंग दिखाई दे रहे हैं, इसमें से आपने एक रंग चूज करना है। उसके बाद अपने मन में जो भी सवाल हैं, जो भी शक है, आपके मन में डाउट है, बाबा से पूछना है और बाबा का 21 बार नाम स्मरण करना है। ठीक है, फिर आपको जवाब बाबा दे देंगे। तो चलिए अब हम पहले बात करेंगे जो स्काई ब्लू वाला दिल है, जिसने भी चूज किया है, उसके लिए बाबा ने क्या संकेत दिया है, क्या जवाब भेजा है। तो जिन्होंने भी स्काई ब्लू वाला दिल चूज किया है, उनका आज लकी नंबर है फाइव। आपको बाबा ने फाइव लकी नंबर आपको दिया है और बाबा ने आपको क्या संकेत भेजा है इसके बारे में जानते हैं। बाबा ने बोला है कि जिन चीज़ों से आप परेशान हो रहे हो ना, परेशान बिल्कुल भी मत हो, न्याय आपके पक्ष में ही होगा। अभी जितनी परेशानियों से आप घिरे हुए हो, परेशान हो, जिन चीज़ों में आप घिरे हुए हो ना, अभी आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें आपके विपरीत चल रही हैं, लेकिन आने वाले समय में सब कुछ आपके पक्ष में होने वाला है। भले ही आज कुछ आप नहीं समझ पा रहे हो, लेकिन आने वाले वक्त में आप समझ जाओगे, सब कुछ आपके अकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। अभी आपके अकॉर्डिंग नहीं हो रहा, इसका मतलब ये नहीं कि आगे चलकर आपके अकॉर्डिंग नहीं होगा। ये शुरुआत है, ये परीक्षा की घड़ी है, न्याय होगा और न्याय आपके पक्ष में होगा। तो ये बाबा ने भेजा है आपके लिए। और बाबा ने ये भी कहा है कि आप आज, आज से ही 21 दिन तक रोज़ बाबा का नाम स्मरण करेंगे, बाबा का जाप करेंगे, उसके बाद में आपको वो फल मिल जाएगा जो आप चाह रहे हो। तो चलिए अब बात करते हैं जिन्होंने येलो कलर का दिल चूज़ किया है, अब हम उसके बारे में बात करेंगे। जो येलो जिन्होंने कलर चूज़ किया है, उनका जो लकी नंबर है वो है नौ। तो बाबा ने उन्हें ये संकेत दिया है कि वो बहुत दिनों से चाह रहे थे कि वो दिया जलाना चाहते थे बाबा के आगे, बाबा के समक्ष। तो बाबा ने जो आपको लकी नंबर नाइन दिया है, तो बाबा ने कहा है कि अगर कोई भी आपके घर के द्वार के पास आए या आपके घर के दरवाजे पर आए या आप कहीं बाहर जाओ, अगर आपको कोई भी पीर फकीर या कोई भी दिखाई दे, आपको उसे नौ रुपये देने हैं और आपने इस गुरुवार से नौ दिए जलाना शुरू करने हैं।
इस गुरुवार से आप नौ दिए जलाएँगे और उसके बाद नौ दिनों तक ऐसा करेंगे। जो भी आपके मन में शंका है, जो परेशानियाँ हैं, जो भी हैं, वो बाबा दूर करेंगे और सारे कष्ट आपके दूर होंगे। जो भी आपकी मन की इच्छा है वो बहुत जल्दी पूरी होने वाली है। आप ये नौ दिए जलाइए, उसके बाद आप बाबा का चमत्कार भी देखिए। बाबा आपको बहुत आगे ले जाने वाले हैं। और हाँ, बाबा ने ये भी कहा है कि जब आपके नौ दिए जलाना कंप्लीट हो जाए, जिस दिन नौवा दिया आप जलाएँगे, नौवे दिन आप जलाएँगे, उस दिन आपको अन्नदान करना है। उस दिन आपको किसी एक इंसान को ही सही, लेकिन किसी भूखे को भोजन ज़रूर कराना है, चाहे वो पशु हो, पक्षी हो या कोई जीव जंतु हो। आपने अपने हाथों से अन्नदान करना है, किसी की आत्मा को तृप्त करना है। उसकी आत्मा तृप्त होगी ना, जो उसके अंदर से दुआएँ निकलेंगी, जो आशीर्वाद निकलेगा, वो आपकी इच्छा को पूरी करेगा। ठीक है, तो ये आपने करना है, ज़रूर करना है, जिन्होंने येलो रंग चूज़ किया था। अब बात करेंगे हम रेड कलर की, यानी कि लाल कलर। जिसने लाल कलर चूज़ किया है उनका बाबा ने लकी नंबर भेजा है 198, उनका लकी नंबर है। और बाबा ने उनसे ये कहा है कि जो भी आपकी कानूनी कार्रवाई चल रही है उसमें आपकी जीत होगी, आपको उसमें कोई पराजित नहीं कर पाएगा, बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। जो आपके एनिमीज़ हैं, जो आपके, जो आपके दुश्मन हैं, वो आज नहीं तो कल वो हार जाएँगे। उनका जो पक्ष है वो नीचे हो जाएगा और आपका पक्ष जो है वो ऊपर हो जाएगा, क्योंकि सच्चाई कभी छुपती नहीं। हाँ, मानते हैं, बाबा ने कहा है कि गलतियां तुमसे भी हुई हैं, लेकिन तुम्हारे भक्ति भाव को देखकर बाबा ने उन गलतियों को माफ़ कर दिया है। तो बाबा ने ये कहा है कि आप आज से साईं सच्चरित्र का बारहवां अध्याय पढ़ना शुरू करो। रोज़ कंटिन्यूस पढ़ना है आपने बारहवां अध्याय, और आपको बहुत जल्द कानूनी मामलों से, कानूनी कार्रवाइयों से बहुत जल्दी राहत मिलेगी और बहुत जल्दी आपके सारे काम सफल हो जाएंगे और आप बहुत जल्दी वहां से बाहर भी निकल जाएंगे। आपको कोई परेशानी नहीं आएगी और जहां भी आएगी, जो भी आएगा, बाबा देखेंगे। आपको पुलिस का सहारा लेना होगा, थोड़ी हिम्मत दिखानी होगी और जो चीज़ें आपको लग रही हैं कि आपके खिलाफ हैं, जो चीज़ें आपको लग रही हैं कि आप पर अत्याचार हो रहा है या कुछ भी है, तो आप वहाँ पर अपना हक मांग सकते हैं, अपने लिए आप बोल सकते हैं। आपको बोलना होगा, क्योंकि आप शांत अब तक बैठे थे, अब आप शांत नहीं रहेंगे। अब आप बोलेंगे, अपने हक के लिए आप लड़ेंगे, बोलेंगे, क्योंकि आप अब तक बहुत कुछ सहते आए हैं, सहन करते आए हैं। अब बाबा ने आपसे कहा है कि अपने हक के लिए, अपने लिए आवाज़ उठाओ और बाबा आपके साथ में है। सब कुछ आपके साथ होगा और आपके शत्रु जो हैं वो पीछे हट जाएंगे धीरे धीरे कर कर। और आपको आज से ओम साई रक्षक शरणम, ओम साई रक्षक शरणम का जाप करना है। चालीस दिनों तक आपने रोज़ जाप करना है, कंटिन्यूस, चलते फिरते उठते बैठते आपने ये जाप करना है। ठीक है, अब बात करते हैं हम पिंक वाले दिल की, जो गुलाबी रंग का है, जिन्होंने चूज़ किया है। उनका जो लकी नंबर है वो है वन नाइन वन। उनका लकी नंबर है वन नाइन वन।
और उनका बाबा ने ये बोला है कि धन के पीछे अभी आप जितना भाग रहे हो, धन के पीछे मत भागो, अपनी कामयाबी को चाहते हो तो मेहनत करो। मेहनत करोगे तो धन तुम्हारे पास अपने आप आएगा। जो रास्ते तुम खोज रहे हो, उन रास्तों को खोजने की ज़रूरत नहीं, वो रास्ते तुम्हें अपने आप खोज लेंगे। बस तुम अपनी मेहनत करो, जी जान लगा दो, झोंक दो अपनी मेहनत को और मेहनत करो। जितनी मेहनत कर सकते हो मेहनत करो, बाबा की कृपा है तुम पर। और बाबा ने यह भी कहा है कि जो भी तुम्हारी सैलरी आती है, जितना भी तुम्हारा वेतन है, कुछ भी है, उसमें से कुछ प्रतिशत निकालो और किसी को दान करो। कुछ भी दान करो, कुछ भी, जो भी आपका है, चाहे आप महीने का पाँच सौ ही क्यों ना कमाते हो, उसमें से पाँच रुपये निकालिए और उस पाँच रुपये का किसी को अन्नदान करिए, चाहे एक बिस्किट ही सही, लेकिन अन्नदान ज़रूर करना है। बाबा ने कहा है आपकी बढ़ोतरी होगी, आपके वेतन में बढ़ोतरी होगी। और रही धन की बात, तो धन के पीछे मत भागिए, लालच बिल्कुल मत करिए। लालच करना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मेहनत करनी है। मेहनत के दम पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। और पैसों को ना हमेशा खर्च करना है तो हिसाब से, पैसों को खर्च बहुत सावधानी से करें। और आप ये सोचें कि आपके पास में धन है तो आप उसको संभाल के रख लें, ऐसा नहीं है। उसमें से कुछ प्रतिशत आप दान करते चलेंगे, आपका जो पैसा है वो रोटेट होता रहेगा, धन लक्ष्मी का आगमन होता रहेगा। ऐसा नहीं कि आपने पैसा आया और इकट्ठा करते गए, इकट्ठा करिए लेकिन उसमें से कुछ प्रतिशत बाबा का हक बनता है और वो हक बाबा का बाबा के बच्चों तक पहुंचना चाहिए, ये बाबा का आदेश है। ठीक है, तो आपने जो भी आपकी सैलरी है उन सैलरी में से आपको कुछ प्रतिशत निकालना है और बाबा के बच्चों तक वो पहुंचाना है। और आपकी किस्मत को चमकने में, आपके भाग्य को चमकने में देरी नहीं लगेगी, क्योंकि जब बाबा की कृपा हो जाती है ना, तो आपको धन के पीछे भागने की ज़रूरत है ही नहीं। आपके पास में इतना काम होगा ना कि आपको फुर्सत नहीं होगी। तो मेहनत करो, अपने कर्म करो, बाबा ने आपके लिए ये उत्तर भेजा है। तो चलिए, I hope कि आपको आपके सवालों के जवाब बाबा ने दे दिए हैं। कुछ हद तक आपको सवालों के जवाब मिल गए होंगे। चैनल पर बने रहिए, ऐसे ही बाबा आपको जवाब देने आते रहेंगे और आपके मन में जो भी डाउट्स होंगे बाबा क्लियर करेंगे। और जिसे भी आज क्लियर हुआ है, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिए अगर आपको आपके सवालों के उत्तर मिले हैं तो। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, आगे से आगे तक पहुंचाएं, क्योंकि जो भी बाबा के बच्चे हैं जिनके मन में भी शक है, सवाल है, उन तक बाबा का उत्तर पहुंचना चाहिए। तो ये सेवा है, ये सेवा निभाइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम साई राम, जय साई राम।